छट क्या है? छट इमारत के आवरंड का हिस्सा है। ये इमारत का उपर का हिस्सा होता है। छट के निर्मान के तीन मुख्य पहलू होते हैं। सामग्री, केले के पत्ते, गेहूं की घांस, समुदरी घांस, कासा, एलुमीनिम और concrete का प्रयोग छट बनाने के लिए किया जा सकता है दुनिया के कुछ भागों में सिर्मक की टाइलों का भी सरवाधिक रूप से प्रयोग किया जाता है निर्मान छट का निर्मान उसके अवलंब के तरीके वहां की जलवायूं और उसके नीचे की सतर पाटी हुई है या फिर ढलानदार है सहनशीलता टिकाउपन ये सबसे बड़ा चिंता का विशय होता है क्यूंकि छट घर का वो हिस्सा होती है जिसकी हम सबसे कम मरमत करते हैं तथा हम बहुत कम छट का प्रयोग करते हैं छट में कोई छोटी सी कमी भारी विनाश का कारण हो सकती है छट के भाग छट के चार भाग होते हैं इसके साथ की सनरचना छट की सनरचना जादा तर दिवारों पर टिकी होती है हालांकि कुछ इमार्तों में छट और दिवारे अलग-अलग होती है छत को सहारा देने वाली संरचनाओं में टिंबर, कच्चा लोहा, इसपात तथा RCC होते हैं उपरी परत, उपरी परत संरचना को नमी, धूप तथा जलवायू के अन्य प्रभावों से बचाती है समुद्री घांस, आयू 40 वर्ष, तक्ते, अश्फाल्ट के तक्ते, आयू 20 वर्ष से लेकर जीवान, RCC, पाटियां, इत्यादी वस्तूओं का प्रयोग किया जा सकता है रोधक्ता, चुंकि छट का मूल भूत उपयोग जलवायू की प्रभाव से लोगों की सुरक्षा के लिए होता है, इसलिए छट की रोधक्ता को हमेशा ध्यान में रखते वे छट का निर्मान करना चाहिए कुछ वस्तूओं की रोधक्ता अच्छी होती है, जैसे घास, ऐसी वस्तूओं की छट के लिए रोधक वस्तूओं की आफशक्ता नहीं होती है लेकिन जिन वस्तुमों की रोधकता कम होती है ऐसी छतों के उबरी हिस्से के ठीक नीचे रोधक पदार्थों को लगाया जाता है विक्स देशों में छत, सनरचनात्मक जिल्ली के नीचे सीलिंग लगाई जाती है जो ठंड, गर्मी, आवास और धूल से बचाती है पानी का निकास छतों का काम है पानी को छत से बाहर भीजना पानी के निकास की विवस्था समतल छतों के लिए अति आवशक है समतल छतों में थोड़ी सी धलान होनी चाहिए धलान वहाँ पर होने वाली बारिश पर निर्भर करती है छट से आने वाला पानी इमारत के उन हिस्सों को नुकसान पहुचाता है जिन हिस्सों को छट बचाती है इससे दिवार को नुकसान होता है और अगर यह नीव के आसपास रहे तो नीव में रीज कर उनको कमजोर कर देगा और इससे सरांध पैदा होती है इसलिए सभी इमारतों में इमारत को छट के पानी से बचाने के लिए एक व्यवस्थित जलनिकास प्रणाली होनी चाहिए सोलर छट ये छट बनाने की एक नई प्रणाली है इसमें सौरे उर्जा के तक्तों से छट को धग दिया जाता है जो घरों को बिजली के साथ साथ जलवाईयों की प्रकोप से भी बचाते हैं